नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs Program में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। और अगला वीडियो लेकर मैं आ चुका हूं। इस वीडियो के माध्यम से अपन क्या करेंगे, 8 से लेकर 14 अक्टूबर तक के जो current affairs हैं उन current affairs का अपन एनालिसिस पूरी तरीके से डिटेल में कर लेंगे। ठीक है, तो बिना टाइम को वेस्ट करे क्या करते हैं, अपन सीधा स्टार्ट करते हैं। और देखिए आ गए हैं खाली स्लाइड, मतलब आ गए हैं कौन, एक साहित्यकार। तो ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ जो है से दूर एक घर जो है उसमें शंकर जी का मंदिर है। तो छत्तीसगढ़ से दूर एक घर है जहां किसका मंदिर है, तो शंकर जी का मंदिर है। तो शंकर से याद रखिएगा आप लोग, साहित्यकार कौन है, डॉक्टर शंकर शेष। घर से उनकी एक रचना उपन्यास घरौंदा बहुत फेमस, एक और ऊपर तो पिक्चर घलो बने हैं। दूर से दूरियां, और छत्तीसगढ़ से याद रखना छत्तीसगढ़ी भाषा का शास्त्रीय अध्ययन। ठीक है, तो चलो कोड का बताया। छत्तीसगढ़ से दूर एक घर है जहां काकर मंदिर है, शंकर जी का मंदिर। तो शंकर से डॉक्टर शंकर शेष, पहली रचना घरौंदा उपन्यास, एक और ऊपर हिंदी फिल्म बन चुके हैं घरौंदा ऊपर। दूर से दूरियां। छत्तीसगढ़ से कहा है छत्तीसगढ़ी भाषा का शास्त्रीय अध्ययन। चलिए, तो हो गए साहित्यकार। अब इसके बाद अपन क्या करते हैं, एक एक करके सबसे पहले क्वेश्चंस को देख लेते हैं जो लास्ट वीडियो में थे। तो राज्य स्तरीय भूवैज्ञानिक कार्यक्रम मंडल की 22वीं बैठक कहाँ हुई थी? Raipur. नेक्स्ट, अमितेश मिश्र किस खेल से संबंधित थे? स्केटिंग। नेक्स्ट, स्वच्छ सर्वेक्षण में बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट की श्रेणी में छत्तीसगढ़ को किस स्थान पर रखा गया या रहा या मिला? सेकंड। और लास्ट क्वेश्चन क्या था? Mahatma Gandhi rural industrial park योजना जो है गांधी जयंती के दिन 2 अक्टूबर को इसकी क्या हुई, शुरुआत हुई। क्लियर है? चलिए, तो सीधा सीधा क्या करते हैं, इस वीक के न्यूज़ पर आ जाते हैं। सबसे पहला ही जो न्यूज़ है वो क्या है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। छत्तीसगढ़ बना देश का ऐसा कौन सा राज्य? छठवां राज्य, सिक्स्थ।
जहां पर अब आरटीआई आवेदक ऑनलाइन जानकारी क्या कर सकेंगे, प्राप्त कर सकेंगे। तो आपको पता होना चाहिए राइट टू इंफॉर्मेशन आरटीआई जो है बेसिकली सामान्य तौर पर होता अभी तक ये था कि इससे अगर आपको किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए, इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो आपको ऑफलाइन आवेदन करना पड़ता था। ऑफलाइन उससे संबंधित फ़ी जो है उसको भी क्या करनी पड़ती थी, पटानी पड़ती थी। तो अभी तक ऐसा चलता था। अब हुआ क्या, छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने इसके लिए एक ठो वेब पोर्टल बना दिया, R T I online dot C G dot G O V dot I N. अब इसके माध्यम से क्या किया जा सकेगा, तो अगर आपको आवेदन करना है आरटीआई में या एप्लीकेशन देना है तो इसको आप सीधा क्या कर सकेंगे, ऑनलाइन दे सकेंगे। इसके बाद अगर प्रथम अपीली या अपील करना है या द्वितीय अपील करना है, समझ में आया, तो प्रथम अपीली अधिकारी जो होते हैं उनके पास अपील करना है या द्वितीय अपील करना है, तो ये अपील भी कैसे हो सकेंगे, ऑनलाइन। एक और चीज बताता हूं आपको, अब ये जो प्रक्रिया है आवेदन की, इससे संबंधित जो भी फी है या शुल्क है उसे भी पटाया जा सकेगा ऑनलाइन। समझ में आया। अब ये तो वेबसाइट है, तो ये वेब पोर्टल जो है ट्वेंटी फोर बाय सेवन रहेगा चालू। क्लियर। तो बढ़िया चीज क्या हो गई है, अब आरटीआई जो है ये हो गया हमारे यहाँ पे ऑनलाइन। तो एप्लीकेशन कर दो, आवेदन कर दो, फर्स्ट अपीली अपील करना है, सेकंड अपीली अपील करना है तो भी कर सकते हैं ऑनलाइन, फी ऑनलाइन पटा दो। क्लियर है कि नहीं। तो बेसिकली छत्तीसगढ़ के किसी भी विभाग से संबंधित किसी प्रकार की जानकारी आपको लेनी है, फॉर एग्जाम्पल आपके घर के सामने एक रोड जो है वो कितने रुपए में बना है, तो उससे संबंधित एप्लीकेशन भी अब आप क्या कर सकेंगे, इस वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन दे सकेंगे। और वेबसाइट रहेगा ट्वेंटी फोर बाय सेवन चालू। अब समझना होता क्या है, जब आप आरटीआई लगाओगे तो सबसे पहले उस डिपार्टमेंट के जन सूचना अधिकारी, ठीक है, जन सूचना अधिकारी के पास क्या होता है, आपका एप्लीकेशन जाता है ऑफलाइन वाला। तो इस बार जब आप लगाओगे ऑनलाइन तो जन सूचना अधिकारी के पास ऑनलाइन आपका एप्लीकेशन जाएगा। उसके बाद इनको समय मिलेगा कितने दिन का, तीन दिन का। तो तीन दिन के समय के अंदर इनको आपको जो संबंधित जानकारी है या जो भी प्रोसेस है वो करके क्या करना पड़ेगा, इंटीमेट करना पड़ेगा या सूचित करना पड़ेगा। क्लियर है। तो तीनों फेज, मतलब पहली बार जन सूचना अधिकारी के पास गया, उन्होंने बता दिया कि ये जानकारी आपको नहीं मिल सकती किसी भी कारण से, तो फिर आप अपील करोगे तो वो प्रथम अपील ही हो गया, वहां भी नहीं हुआ तो फिर आप द्वितीय अपील करोगे तो वो क्या हो गया, द्वितीय अपीली। तो पहली बार का एप्लीकेशन, बाकी दो टाइम के अपील, अब सब हो गया क्या, ऑनलाइन। क्लियर है। तो ये एक प्रकार का क्या है, लाभ है, फायदा है, समय की बचत है, कागज की बचत है, आपके मेहनत की बचत है। क्लियर है। और हर प्रोसेस हो गया एकदम सुगम, आप अपने घर के सोफा में बैठ के काम को जो है आसानी से अब कर सकते हैं। Web portal R T I online dot C G dot G O V dot I N.
अब वेब पोर्टल है 24/7 चालू रहेगा। अब इसके शुभारंभकर्ता कौन थे भैया? तो हमारे राज्य के मुख्य सचिव श्री अमिताभ जैन जी। तो मुख्य सचिव कौन है हमारे राज्य के? ठीक है, अमिताभ जैन। क्या बोलते हैं इनको? चीफ सेक्रेटरी, सीएस। ठीक। अच्छा, इससे संबंधित एक फैक्ट आपको और याद रखना चाहिए क्या? तो छत्तीसगढ़ के मुख्य सूचना आयुक्त, समझ में आया कि नहीं आया? अब मुख्य मतलब चीफ, सूचना मतलब इंफॉर्मेशन, आयुक्त मतलब कमिश्नर। क्लियर है? तो मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? तो श्री एम के राउत जी हैं। क्लियर है ये? अब संभावित प्रश्नों को देखिए हुए, देखिए बोल रहा हूं, देखो देखिए। तो पहला क्या है, कौन से नंबर का राज्य है? तो सिक्स्थ है, एक। यहां से एक तो होमवर्क है आप लोग के लिए, मेरे को बताओ बाकी पांच कौन है। ठीक है, आप क्या करिए, बताइए बाकी पांच कौन है कमेंट करके। नेक्स्ट आप मुझे बताएंगे, अच्छा ये तो बता दिए, अब क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ क्वेश्चन क्या क्या हो सकता है। तो सबसे पहले वेबसाइट का नाम क्या है, एक क्वेश्चन हो सकता है। क्लियर है। शुभारंभकर्ता कौन है, तो अगला क्वेश्चन हो सकता है। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन इसमें से अप्लाइड फॉर्म में आपको पूछ सकता है क्या कि छत्तीसगढ़ के मुख्य सूचना आयुक्त जो है वो कौन है। क्लियर है, तो आपको ध्यान रखना है कौन है, एम के राउत जी। तो ये तीन क्वेश्चंस जो है एकदम सीधा सीधा ये तो प्री में आ सकते हैं। इसके अलावा गुड गवर्नेंस से संबंधित अगर कोई ऐसे है तो उसमें आप बता सकते हैं कि छत्तीसगढ़ में गुड गवर्नेंस से संबंधित अब क्या हो रहा है, आरटीआई एप्लीकेशन जो है उसको ऑनलाइन एक्सेप्ट किया जा रहा है, पूरा पूरा सिस्टम क्या हो चुका है, ऑनलाइन हो चुका है करके। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट अपन आ जाते हैं। अब नेक्स्ट में क्या है भाई, तो नेक्स्ट में बेसिकली मुख्यमंत्री ने किया मेधावी छात्र छात्राओं का सम्मान। तो जो मेरिटोरियस स्टूडेंट्स थे उनका क्या किया है अपने सीएम साहब ने सम्मान किया। तो बेसिकली 5 मई को वर्ष, इसी वर्ष मतलब 2022 में भेंट मुलाकात प्रोग्राम में मुख्यमंत्री जी ने क्या किया था, घोषणा की थी, डिक्लेरेशन दिया था कि क्या किया जाएगा, जो मेरिटोरियस स्टूडेंट्स हैं उनको हेलीकॉप्टर में जॉय राइड कराया जाएगा करके। ठीक है, और उसी क्रम में इसको अमल किया गया 8 अक्टूबर 2022 को, और सुबह 8 बजे जो मेरिटोरियस स्टूडेंट्स थे, मेधावी विद्यार्थी छात्र, उनको हेलीकॉप्टर से जॉय राइड, जॉय राइड का क्या मतलब होता है, मतलब ऐसी घुमा फिरा के ले आए वाला ना, ठीक है, वो है क्या आपका जॉय राइड, वो कराया गया। ठीक है, अब एक तो योजना है स्वामी आत्मानंद मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना।
थोड़ा सा इस योजना के बारे में देखते हैं। ये योजना जो है सीधा थर्टी वर्ड्स में आपको लिखने का आ सकता है पेपर नंबर पाँच में कि योजना क्या है। तो छत्तीसगढ़ का जो माध्यमिक शिक्षा मंडल है वो चला रहा है क्या, स्वामी आत्मानंद मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना। और ये योजना जो है उसके अंतर्गत प्रावीण्य सूची, मतलब एक तरीके से कह लो मेरिट लिस्ट में जो छात्र आते हैं उनको कितना दिया जाता है, डेढ़ लाख रुपए दिया जाता है। ये एक प्रोत्साहन राशि है, ठीक है, ताकि छात्र और प्रोत्साहित हो और अच्छे से पढ़े, टॉप करने की कोशिश करे, ताकि उनको क्या हो, इस राशि को वो पा सके या मिल सके। क्लियर है। और ये जो सम्मान राशि है या प्रोत्साहन राशि है, इसके साथ इनको क्या किया जाता है, तो प्रमाण पत्र, सर्टिफिकेट भी दिया जाता है। और फर्स्ट और सेकंड जो आते हैं उनको पदक भी दिया जाता है। तो बट ऑब्वियस सी बात है, फर्स्ट उसको क्या मिलेगा, गोल्ड, और सेकंड वाले क्या मिलेगा, सिल्वर। ऐसा थोड़ी है कि फर्स्ट वाले को ब्रोंज दे देंगे, सेकंड वाले को गोल्ड दे देंगे। तो फर्स्ट वाले क्या दिया जाता है, गोल्ड, और सेकंड वाले क्या दिया जाता है, सिल्वर। क्लियर है। तो I hope ये जो योजना है, इस योजना को तो आप लोग क्या है समझ गए होंगे। ठीक है। अब इस योजना के अंतर्गत क्या किया गया, एक सम्मान समारोह जो है उसका आयोजन किया गया। सम्मान समारोह जो था वो नौ अक्टूबर को था, उसको बताऊंगा सेपरेटली अभी। ठीक है। तो सम्मान समारोह नौ अक्टूबर को आयोजन हुआ और साथ ही आठ अक्टूबर के दिन क्या किया गया है, तो एक सेवन सीटर हेलीकॉप्टर लाल रंग वाला दिख रहा होगा ये दे, ठीक है, उसमें एक बार में सात सात लड़का को बैठा के कुल कितने छात्रों को, एक सौ उन्नीस छात्र छात्राओं को क्या किया गया, राइड कराया गया, घुमाया गया। ठीक है। उससे पहले उनके जो पालक हैं, उनके जो गार्जियन हैं, उनसे क्या किया गया था, परमिशन ले लिया गया था। तो पांच मई को मुख्यमंत्री घोषणा कर दिए कि हेलीकॉप्टर में घुमाएंगे। आठ तारीख को क्या किया गया, घुमाया गया। कितने लोग को, एक सौ उन्नीस लोग को सेवन सीटर हेलीकॉप्टर में। ठीक है। तो सेवन सीटर में पूरा सात जन को बैठा दिए एक गाँव, फिर सात दूनी चौदह, तो ऐसा करके एक सौ उन्नीस जब तक कंप्लीट नहीं हुए तब तक क्या किया गया, सबको मस्त बैठा के घुमाया गया। अब नौ तारीख को इनका सम्मान समारोह आयोजित किया गया। कहाँ, तो मुख्य मंत्री निवास। ठीक है, मुख्यमंत्री निवास पे क्या किया गया, एक तो सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। और इसके बाद सम्मान किनको किनको मिला, तो पहले ट्वेल्थ वालों को देखते हैं, फिर क्या देखेंगे टेंथ वालों को। तो ट्वेल्थ में गोल्ड मेडल मतलब फर्स्ट, कुंती साव। ठीक है, ये कहाँ की थी? रायगढ़। तो गोल्ड मेडल स्वर्ण पदक कुंती साव कहाँ की? रायगढ़। और स-, अरे और सिल्वर मिला है खुशबू वाधवानी, ये कहाँ की? बिलास, बिसालपुर बोल रहा हूं मैं भी, बिलासपुर। तो गोल्ड मिला है किनको? कुंती साव। कुंती साव जो है कहाँ की? रायगढ़। ठीक है, ये टॉपर रही होंगी, सीधा सा बात, फर्स्ट, तभी तो गोल्ड मिला है। और सेकंड में कौन रही होंगी? खुशबू वाधवानी। ठीक है, बिलासपुर। क्यों? क्योंकि इनको क्या मिला है? सिल्वर। तो सिल्वर मतलब सेकंड, गोल्ड मतलब फर्स्ट। ठीक है, अब टेंथ की बात करें ना तो गोल्ड मेडल दो जन को मिला है। अब किनको किनको मिला है भाई, तो बता देता हूं मैं आप लोग को। गोल्ड जो है वो दो लोग को मिला, एक है सुमन पटेल, फिर है सोनाली बाला। अब सुमन पटेल जी कहाँ की? ये भी रायगढ़। रायगढ़ वाले लोग बहुत फर्स्ट आ रहे हैं ना। और सोनाली बाला कहाँ की? कांकेर। तो गोल्ड जो है ये संयुक्त दो जन को। ठीक है, अब इसके बाद थोड़ा बड़ा करते हैं तो सिल्वर यहाँ पे लिख पाऊंगा, एक मिनट, हाँ। सिल्वर तो ये मिला है पंकज साहू, कहाँ के? कबीर धाम। क्लियर है ये? तो पंकज साहू, कबीर धाम, सिल्वर। तो एक बार फिर से बता देता हूँ, ट्वेल्थ में गोल्ड कौन-कौन पाया है? तो गोल्ड पाए हैं कुंती साव रायगढ़, खुशबू वाधवानी बिलासपुर। टेंथ में गोल्ड सुमन पटेल रायगढ़, सोनाली बाला कांकेर, पंकज साहू को मिला है सिल्वर। कहाँ से है पंकज साहू? तो ये है कबीरधाम डिस्ट्रिक्ट से। क्लियर है ये? ठीक है भाई, चलिए अब अपन क्या करते हैं तो इस टॉपिक से क्वेश्चंस को देखते हैं। तो चलिए सबसे पहले एमसीक्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें ना, तो पहले ही पूछ सकता है कितने छात्र छात्राओं को तो 119। किस योजना के अंतर्गत? स्वामी आत्मानंद मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना। फिर पूछ सकता है इस योजना में जो मेधावी छात्र हैं उनको कितने रुपए की प्रोत्साहन राशि? 1.5 लाख। तो ये हो गए एमसीक्यू। मेरे हिसाब से नाम नहीं पूछेगा जी टेंथ ट्वेल्थ में किनको किनको मेडल मिला है करके, बट याद रख लो तो ज़्यादा अच्छा है। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से कहोगे तो 30 वर्ड्स का सीधा क्वेश्चन बन जाता है। योजना कौन सी योजना है भाई? तो स्वामी आत्मानंद मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना। 30 वर्ड्स में आपको पूछ सकता है इस योजना के बारे में पेपर नंबर 5 में। चलिए अब नेक्स्ट जो है वो क्या है? तो छत्तीसगढ़ में कोयला खनन से प्राप्त राजस्व जो है उसमें वृद्धि हुई है, लगातार तरीके से वृद्धि हमको देखने को मिल रही है। क्लियर है, बहुत बढ़िया बात है। 2019-20 में जो हमारा खनिज राजस्व मतलब जो मिनरल से रेवेन्यू मिला है उसमें से कोयला का हिस्सा कितना था, समझ में आया ना? तो खनिज राजस्व में कोयला का हिस्सा 2019-20 में कितना? Two two three seven, two two three seven बोल दिया गलती से, 2337 करोड़। 20-21 में कितना था? 2356 करोड़ और 21-22 में 2524 करोड़। तो 19-20 में 2337 करोड़ 19-20 में। अब 20-21 की अगर बात करें 2356 करोड़ रुपए, ठीक है। और 2021-22 में बात करें तो 2524 करोड़। ये था कोयले से या कोयला खनन से प्राप्त जो राजस्व है वो। लगातार हर वर्ष ये 19-20 है, 20-21 है, 21-22 आपको क्या देखने को मिल रही है? वृद्धि देखने को मिल रही है, या ये क्या हो रहा है? इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। अगर मैं बात करूं टोटल खनिज राजस्व की तो 2020-21 में लगभग 5517 इतना करोड़ रुपए था। तो छत्तीसगढ़ का खनिज राजस्व मिनरल रेवेन्यू 2020-21 में कितना था? तो 2020-21 में ये था कितना? तो पचपन सत्रह, पचपन सत्रह करोड़। क्लियर है? 1000 करोड़ मत कर देना, बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो 5517 करोड़ रुपए 2020-21 में। और कोयले से 19-20 में कितना मिला है? Two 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 three three seven. उसके बाद 20-21 में 2356 और 21-22 में कितना है? 2524। क्लियर है? अब ये इतना सारा डेटा जो है ये याद रख लोगे तो अच्छा है, बट सीधा सीधा प्री में तो पूछेगा नहीं। प्री में जो डायरेक्ट क्वेश्चन इसमें से आता है वो ये है कि छत्तीसगढ़ का जो कुल खनिज राजस्व है एक तो कितना है, ये क्वेश्चन बन सकता है। सेकंड क्वेश्चन सीधा आपसे पूछेगा कि छत्तीसगढ़ का जो खनिज राजस्व है, मिनरल रेवेन्यू है, उसमें सर्वाधिक योगदान या कंट्रीब्यूशन किस मिनरल का होता है, तो याद रखना कोयला।
तो कोयला या कोल जो है इसका सर्वाधिक कंट्रीब्यूशन होता है छत्तीसगढ़ के मिनरल रेवेन्यू में, छत्तीसगढ़ के खनिज राजस्व में। ये क्वेश्चन पचासों बार पूछता है, पूछ चुका है प्री में। क्लियर है? तो सबसे पहले मिनरल रेवेन्यू पचपन सत्रह करोड़ बीस इक्कीस का, इतना आपको याद रखना है। सेकंड याद रखना कि मिनरल रेवेन्यू खनिज राजस्व जो है उसमें सर्वाधिक योगदान जो होता है वो किसका होता है, तो कोल का होता है, कोयले का होता है। अब एक चीज़ समझने के लिए अच्छा है कि कोयला का जो खनन है, कोल एक्सट्रैक्शन है, उससे अगर रेवेन्यू की बात करोगे लगातार तीन साल में हमको इसमें क्या देखने को मिल रही है, वृद्धि देखने को मिल रही है, जो कि अच्छी बात है। ठीक है, राजस्व बढ़ेगा राज का तो अच्छी बात है यार। ग्लोबल ट्राइबल कॉन्क्लेव, कॉन्क्लेव शब्द का मीनिंग जो है वो होता है क्या, एक ठो मीट, सभा। ठीक है, तो ग्लोबल ट्राइबल कॉन्क्लेव 2022 कहाँ पर हुआ है, तो Raipur. Raipur में कहाँ पर, Pandit Deendayal Upadhyay auditorium, science college के बगल में है, डीडीयू। ठीक है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम Raipur में हुआ है ये कॉन्क्लेव। शामिल हुई थी कौन, तो राज्यपाल सुश्री उइके मैडम। ठीक है, और जितने भी और लोग थे, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर Raipur लोकसभा से आपको हमारे सांसद जी दिख रहे हैं, Raipur ग्रामीण के विधायक दिख रहे हैं, अच्छे दिख रहे हैं कि नहीं, ठीक है ना, सुनील सोनी जी। और विधायक कौन है Raipur ग्रामीण के, सत्यनारायण शर्मा जी। ठीक है, तो इन सभी ने मिलके क्या किया, आदि फाउंडेशन जो है उसकी एक ठो पत्रिका उसको भी विमोचित किया या उसका विमोचन किया। ठीक है, अब नेक्स्ट क्या है, तो जो उइके मैडम है हमारी राज्यपाल, उन्होंने क्या किया है इस अवसर पर तंजानिया, जिम्बाब्वे, इसके अलावा हमारे देश के, उसके अलावा हमारे राज्य के जितने कलाकार आए थे अलग-अलग हिस्सों से, उन सब का क्या किया है, सम्मान किया है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंस की बात करेंगे तो सिर्फ एमसीक्यू के लायक ये फैक्ट बनेगा, पूछेगा ग्लोबल ट्राइबल कॉन्क्लेव 2022 इसका आयोजन कहाँ किया गया, लगा का ना Raipur. और Raipur में भी डिटेल में पूछ दिया तो डीडीयू, ठीक है, दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम। चलिए अब आ जाते हैं इस वीक के लास्ट स्लाइड पे। तो थर्टी सिक्स्थ नेशनल गेम्स जो है वो ख़त्म हो चुका है। इसका आयोजन 29 सितंबर से 12 अक्टूबर तक गुजरात में हुआ था। क्लियर है? ठीक है भाई। छत्तीसगढ़ को कुल कितने पदक मेडल्स मिले हैं? 13, दो गोल्ड है, 5 सिल्वर हैं और 6 ब्रॉन्ज। तो 2 गोल्ड, 5 रजत, 6 कांस्य। स्थान क्या रहा? 22वां रहा है। अब दो जो गोल्ड मिला है एटलीस्ट उनको जाना बहुत ज़रूरी है। इसको लास्ट वीडियो में भी देख लिए थे। अमितेश मिश्रा <clears throat> क्या है स्केटिंग वाले, और आकर्षी कश्यप बैडमिंटन। एटलीस्ट इतना फैक्ट आप लोग याद रख लेंगे। सीधा सीधा ये क्या है, एमसीक्यू में पूछेगा प्री में कि थर्टी सिक्स्थ नेशनल गेम्स कहाँ हुआ था, तो गुजरात में हुआ था। कब से कब तक हुआ था, तो 29 सितंबर से 12 अक्टूबर तक। छत्तीसगढ़ को कितना मेडल मिला है, 13। और डिटेल में याद रखना है तो 2 गोल्ड, 5 सिल्वर और 6 ब्रॉन्ज। रैंक सीधा पूछ सकता है, रैंक ट्वेंटी सेकेंड। फिर पूछ सकता है आकर्षी कश्यप किस खेल से संबंधित है, बैडमिंटन। अमितेश मिश्रा किससे संबंधित है, स्केटिंग। कितने गोल्ड मिले हैं, 2। किसको किसको मिला है, तो अमितेश मिश्रा, आकर्षी कश्यप। तो हमारे मुख्यमंत्री सीएम साहब भूपेश बघेल जी और खेल एवं युवा कल्याण मंत्री हैं उमेश पटेल जी, सब ने क्या किया है, खिलाड़ियों को उनकी सफलता के लिए बधाई दी है, शुभकामनाएं जो हैं उसको दिया है। ठीक है, अगर किसी को डाउट है छत्तीसगढ़ को कितना मेडल मिला है तो मैं आपको बता रहा हूँ, जाके वेबसाइट पे गवर्नमेंट की चेक कर लेना। दो ही ठो गोल्ड है, पाँच ही ठो सिल्वर है और छः ठो कांस्य है और कुल पदक 13 है, रैंक 22 है। मैं कर लिया हूँ और इसमें एक ठो डाउट आना चाहिए और डाउट आना चाहिए और आप लोग को जाना चाहिए उसमें। ठीक है, नहीं आया तो अच्छा बात है, इसको याद रख लेना, और आ गया तो कोई दिक्कत का बात नहीं है, जाके चेक कर लेना, बता दिया हूँ। ठीक है, चलिए तो इस वीडियो को एंड करने से पहले क्वेश्चंस को देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, आरटीआई के माध्यम से ऑनलाइन जानकारी प्राप्त करने के मामले में देश छत-, देश में छत्तीसगढ़ का कौन सा स्थान है, बता चुका हूँ। इससे संबंधित एक होमवर्क भी दिया हूँ। स्वामी आत्मानंद छात्र प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत कितने छात्रों को हेलीकॉप्टर राइड कराया गया है, ठीक है भाई। नेक्स्ट क्या है, कोयला खनन से प्राप्त राजस्व में वृद्धि करते हुए कितने करोड़ रुपए के राजस्व की प्राप्ति हुई है, ठीक है, वो भी देख लेना यार आप लोग। और लास्ट क्या है, तो गुजरात में आयोजित नेशनल गेम्स में छत्तीसगढ़ को कुल कितने पदक जो हैं वो प्राप्त हुए हैं। डन। तो इतने सारे क्वेश्चंस को आप लोग देख सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि आप लोग इन क्वेश्चंस को क्या करेंगे, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालेंगे क्वेश्चन को सॉल्व करके। और यहाँ तक मतलब 14 अक्टूबर तक का जो वीडियो है वो आ चुका है, मैं आपको बता चुका हूँ कि कौन-कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है current affairs में। नेक्स्ट जो वीडियो रहेगा उसमें हम इसको क्रम को क्या करेंगे, आगे बढ़ाएंगे। चलिए तो इस वीडियो को करते हैं यहीं पर एंड, और आप सभी से मिलूंगा मैं मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.